हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम Aves का क्लासिफिकेशन स्टार्ट कर रहे हैं। तो Aves यानी कि बर्ड्स, ठीक है। तो बर्ड्स जब हम वर्ड बोलते हैं तो हमारे माइंड में जो हमारा फेवरेट बर्ड होता है या फिर बहुत सारे बर्ड्स आते हैं, क्योंकि हमने उन्हें देखा है रियल लाइफ में, तो हम उनके कैरेक्टर्स पे से ही कैरेक्टर्स को याद रखने की कोशिश करेंगे। तो जनरली जब हम बर्ड्स बोलते हैं तो सबसे पहला फीचर क्या आता है कि वो उड़ रहे होते हैं, ठीक है। यानी कि उनमें क्या प्रेजेंट है उड़ने के लिए, फ्लाइंग मैकेनिज्म के लिए विंग्स प्रेजेंट है। अब ये जो इनकी विंग्स है वो हमें कहाँ देखने को मिलती है, तो टेट्रापोडस एनिमल में फोर लिम्स और हाइंड लिम्स होते हैं, ओके। तो फोर लिम्स की जगह पर हमें विंग्स दिखाई देती है, मतलब कि यहाँ हाइंड लिम्स प्रेजेंट है और फोर लिम्स क्या है, विंग्स में मॉडिफाइड हुई है, ठीक है। तो लिम्स जो होती है वो टू पैर होते हैं, यानी कि हाइंड लिम्स प्रेजेंट और फोर लिम्स क्या है, जो विंग्स होती है उनमें मॉडिफाइड हुए होते हैं, ठीक है। और हाइंड लिम्स प्रेजेंट होते हैं जिनका वो कभी कभी चलने या दौड़ने के लिए यूज़ करते हैं। उसके बाद हमारे माइंड में आते हैं फेदर्स, राइट, कलरफुल फेदर्स। तो उनका जो एक्सोस्केलेटन है वो क्या है, फेदर्स से बना हुआ है, जो उन्हें क्या प्रोवाइड करता है, वार्मथ, गर्मी प्रोवाइड करता है, ओके। उसके बाद वह कैसे है, तो वार्म ब्लडेड एनिमल है, air breathing lungs through respiration करते हैं, ओविपेरस है यानी कि एग ले करते हैं, और बाईपेडल फ्लाइंग। उनका जो बॉडी है वो हम जनरली जब भी किसी का क्लासिफिकेशन देखते हैं तो ये बात करते हैं कि बॉडी किस पार्ट में डिवाइडेड है। तो यहाँ पर हमें head region, neck region, trunk और टेल, ये चारों पोर्शन विजिबल होते हैं। उनके बाद उनमें बीक यानी कि चोंच प्रेजेंट होती है। तो यह बीक कहाँ से कहाँ होती है, माउथ पोर्शन में, राइट। तो वो कहाँ से बनी है, तो जॉ बोन्स जो होते हैं वह बीक का फॉर्मेशन करते हैं। टेल जो होती है वह शॉर्ट होती है। यहाँ पर इन्हें उड़ना है तो उड़ने के लिए इनके अंदर वेट कैसा होना चाहिए, लाइट होना चाहिए, ठीक है। तो लाइट वेट के कारण लिए इनमें ऑर्गन्स जो है वह कम से कम प्रेजेंट होंगे और जो ऑर्गन्स है वह भी कैसे होंगे, बहुत लाइट वेट होंगे, छोटे छोटे होंगे और वज़न भी क्या होगा, कम होगा। सो बॉडी में टेल का उनको कोई फंक्शन नहीं है, तो टेल कैसी देखने को मिलती है, शॉर्ट। उनके बाद जो लेग्स है वह स्केल से कवर्ड है और क्लोज यानी कि नहोर जो होती है वो उनमें लिम्स में, डिजिट्स में प्रेजेंट होती है। स्किन कैसी होती है इनकी, ड्राई। स्कल जो है वो मोनोकॉन्डाइलिक, राइट। हमने आगे बात कर की थी कि जो ऑसिपिटल कॉन्डाइल होता है जहाँ से वर्टिब्रल कॉलम की फर्स्ट वर्टिब्रे जुड़ी हुई होती है, तो आगे हमने एम्फीबिया और रेप्टाइल्स में देखा कि वह कैसी होती है, दो, राइट, यानी कि उसे डाइकॉन्डाइलिक स्कल बोला जाता है। जबकि Aves में क्या होता है, मोनोकॉन्डाइल, यानी कि ऑसिपिटल कॉन्डाइल जो है जहाँ से वर्टिब्रे जुड़ी हुई है वह सिर्फ एक ही होता है। वर्टिब्रल कॉलम शॉर्ट होती है। शॉर्ट माने यहाँ पर जो पूरी वर्टिब्रल कॉलम की वर्टिब्रे है उनमें से कुछ एक दूसरे के साथ फ्यूज़ होकर कम हो जाती है उनकी लेंथ, तो वह शॉर्ट है। तो वर्टिब्रल कॉलम के सारी वर्टिब्रेस की हम बात करें तो जनरली जो वर्टिब्रे हो, होती है वह सर्विकल यानी कि शीर्ष हेड पोर्शन में आई होती है सर्विकल, उसके बाद होती है थोरेसिक, उसके बाद होती है ल्यूम्बर, उसके बाद होती है सैक्रम और उसके बाद होती है कॉडल वर्टिब्रे। इनके नंबरिंग अगर हम देखें तो जनरली ह्यूमन बीइंग की बात करें तो उनमें सर्विकल सेवन प्रेजेंट होती है, थोरेसिक रीजन में ट्वेल्व होते हैं वर्टिब्रे, ल्यूम्बर होती है फाइव, सैक्रम होती है फाइव और कॉडल जो है वो होती है फोर। तो यहाँ पर जो बर्ड्स है उनमें हमने बात की कि वर्टिब्रल कॉलम कैसी है, शॉर्ट है, यानी कि उनमें जो वर्टिब्रे है वो एक दूसरे से फ्यूज़ हुई होती है। तो ये नंबरिंग क्या होंगे, जो वर्टिब्रे है वो एक दूसरे से इस प्रकार से फ्यूज़ हो गई है, सो कम से कम लेंथ बनाएगी जो उन्हें उड़ने में हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो इनमें यही बात है कि जो फर्स्ट थोरेसिक वर्टिब्रे है वो फ्री होती है और कुछ एक दूसरे से फ्यूज़ हुई होती है, यानी कि टोटल नंबर सर्विकल में सेवन है तो उनमें से कुछ कैसी होगी फ्री और बाकी की फ्यूज़ एक दूसरे से जुड़ी हुई होगी। उसके बाद थोरेसिक की बात करें तो उनमें भी ऐसा ही होगा कि लास्ट जो थोरेसिक है वो और उनके बाद आती है सैक्रल वर्टिब्रे, तो वो एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है। इसी प्रकार उसके बाद आती है ल्यूम्बर, तो ल्यूम्बर और कॉडल वर्टिब्रे के जो आगे की वर्टिब्रे है वह एक दूसरे से जुड़कर सिन सैक्रम बनाती है। इन शॉर्ट यहाँ पर जो यहाँ पर जो ल्यूम्बर और कॉडल वर्टिब्रे है उनकी, ठीक है, ल्यूम्बर और कॉडल, कॉडल की कौन सा पोर्शन, एंटीरियर यानी कि आगे का, आगे की वर्टिब्रे। कॉडल में हमने बात की कि चार होती है तो उनमें से आगे की कुछ यानी कि दो या तो तीन वह ल्यूम्बार के साथ जुड़कर जो पूरा फंक्शन यानी कि जुड़ी हुई होती है तो उसे कहा जाता है सिन सैक्रम। उसके बाद जो पाइगोस्टाइल प्रेजेंट होता है। पाइगोस्टाइल माने क्या कि जो कॉडल वर्टिब्रे की दूसरी वर्टिब्रे होती है वह भी एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है और लास्ट में इस प्रकार से स्ट्रक्चर बनाती है, ठीक है। वर्टिब्रे एक दूसरे से जुड़ी होती है और लास्ट में किस तरह से कॉडल की है वो ऐसा स्ट्रक्चर बनाती है, तो इसे कहा जाता है पाइगोस्टाइल, जो बर्ड्स की कैरेक्टरिस्टिक है, यानी कि यहाँ पर पाइगोस्टाइल जो है वो प्रेजेंट होती है। स्टर्नम माने ब्रेस्ट बॉन, वो ब्रॉड चौड़ा होता है क्योंकि वहाँ पर क्या होंगे, उड़ने वाले जो मसल्स है वह यहाँ से जॉइंट होंगे। Clavicle and interclavicle are fused to form U और वी शेप्ड फर्क्यूला। अब ये यू और वी शेप्ड फर्क्यूला क्या है, तो यहाँ पर मैंने एक बर्ड का स्केलेटन दिया है, तो इसमें जो ये रेड कलर का बॉन है वह क्लेविकल और इंटरक्लेविकल जो बॉन होते हैं वह जुड़कर इस प्रकार से वी टाइप का Aves में बॉन बनाते हैं, जिसे विश बॉन भी कहा जाता है, जो उन्हें में उड़ने में हेल्पफुल होता है, ठीक है। सो वह है यू और वी शेप का फर्क्यूला। क्रॉप इज प्रेजेंट. अब क्रॉप क्या है, तो उनमें जो फूड होता है उसको स्टोर करने के लिए एक एक्स्ट्रा पार्ट होता है, जिसकी वजह से हम बर्ड्स जो होते हैं तो वो क्या करते हैं, थोड़ा सा फूड लेते हैं और अपने क्रॉप रीजन जो होता है वहाँ पर जमा करते हैं। उसके बाद जो स्टमक होता है वो टू पार्ट में डिवाइडेड होता है, प्रोवेंट्रिकुलस जो आगे का पोर्शन है वो, और पीछे जो गिजार्ड होती है और वो मस्कुलर होती है। तो गिजार्ड में क्या होता है कि ये जो फूड लेते हैं, राइट, ग्रेन्स यानी कि दाने वो लेते हैं बर्ड्स अपने फूड में, तो गिजार्ड में वो जो कड़क दाने होते हैं उनको क्या होता है, पीसने का काम, एक तरह से वो घंटी होती है। तो वहाँ पर क्या होता है, खुराक जो होता है उनका जो फूड लेते हैं वो पीसा जाता है। लंग्स जो होते हैं वो स्पॉन्जी हैं। इनमें वॉइस जो होता है वो सीरिंग्स के थ्रू प्रोड्यूस होता है, राइट। डिफरेंट डिफरेंट काइंड के वो वॉइस प्रोड्यूस करते हैं, जो जो अपने जैसे दूसरे बर्ड्स हो उनको बुलाने के लिए, अपनी स्पीसीज़ के दूसरे बर्ड्स को बुलाने के लिए, कभी-कभी वो अपने अपोजिट जो मेट होती है, फीमेल होती है, उनको अट्रैक्ट करने के लिए अलग-अलग टाइप के वॉइस निकालते हैं, तो वो सीरिंग्स की हेल्प से। उनमें वोकल कॉर्ड जो है वो एबसेंट होता है। हार्ट जो है वो फोर चैम्बर यानी कि कम्प्लीटली वेल डेवलप होगा, two auricle and two ventricle. RBCs जो है वो oval, nucleated and biconvex type के होंगे। होम्योथर्मस है। किडनीज जो है वो मेटानेफ्रिक टाइप की देखने को मिलती है। यूरिकोटेलिक है यानी कि वेस्ट मटेरियल में यूरिक एसिड निकालते हैं जो सेमी सॉलिड होता है। ब्रेन जो है वो बड़ा होता है। ऑल फैक्टरी लोब्स यानी कि जो दृष्टिपिंड उनके होते हैं वो छोटे होते हैं और सेंस ऑफ स्मेल भी उनमें कम होती है। निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन प्रेजेंट। अब निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन क्या है, तो बर्ड्स में, रेप्टाइल्स में और कुछ मैमल्स में निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन यानी कि आई के ऊपर एक अलग लेयर, एक अलग परत देखने को मिलती है जो वाइट कलर की होती है, जो उन्हें डस्ट से और पानी से या किसी भी बाहर के फॉरेन पार्टिकल से उन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। सेक्सेस आर सेपरेट यानी कि मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं। फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल बॉडी के अंदर और एग ले करते हैं। ओवम जो होता है फीमेल में वो बड़ा होता है और योक, योक की अमाउंट ज़्यादा होती है क्योंकि जब वो एग रखते हैं तो बच्चा जो होता है वो, अ, उनके योक से ही नरिशमेंट लेता है। न्यूली हैच्ड यंग इज़ इधर प्रीकॉशियस और न्यूडिफिगस। अब ये दोनों एक ही वर्ड है, क्या है, प्रीकॉशियस और न्यूडिफिगस, यानी इसका मतलब क्या कि, अ, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो जैसे ही हैचिंग होता है, एग हैचिंग के बाद जो बच्चे बाहर आते हैं, तो कुछ बर्ड्स के यंग वंस ऐसे होते हैं जो उड़ने के लिए, दौड़ने के लिए, तैरने के लिए और अपना फूड खुद ऑब्टेन करने के लिए कैपेबल होते हैं। तो ऐसे बर्ड को बोला जाता है प्रीकॉशियस और न्यूडिफिगस। और दूसरे बच्चे ऐसे होते हैं कि एट्रिसियस और न्यूडिक्यूलस, राइट। तो उनमें क्या देखने को मिलता है कि उनमें, अ, जो फेदर्स होते हैं, राइट, तो वो कम होते हैं, बहुत कम, और नेक्ड होते हैं और अपने पेरेंट्स पर फूड के लिए डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। बर्ड्स में इस टाइप के एग हैचिंग के बाद टू टाइप के यंग वंस देखने को मिलते हैं, प्रीकॉशियस और न्यूडिफिगस, और दूसरे है आर्ट्रिक्सियस और न्यूडिक्यूलस, जिनमें से एक कैसे है अपना फूड खुद लेने के लिए कैपेबल है, जबकि दूसरे कैसे है फूड लेने के लिए पेरेंट्स पर डिपेंडेंट है। उनमें पेरेंटल केयर जो है वह हाईली डेवलप्ड होती है। उसके बाद उनका जो क्लासिफिकेशन है तो क्लासिफिकेशन में दो सब क्लास में डिवाइडेड है पूरा जो Aves है क्लास वो फर्स्ट है आर्कियोर्निथिस और सेकंड सब क्लास है नियोर्निथिस। तो फर्स्ट सब क्लास जो है आर्कियोर्निथिस, उनमें और ये जो वर्ड है आर्कियोर्निथिस, उनमें से आर्कियोस का मतलब ग्रीक लैंग्वेज में होता है एंशियंट यानी कि पुराना। तो इस पर में जितने भी बर्ड्स हैं वह सारे एक्सटिंक्ट है और पीछे जो बर्ड बचा है ऑर्निथिस, तो उनका मतलब होता है बर्ड, यानी कि बेसिकली ये ग्रीक वर्ड पे से लिया गया है। तो इनमें एक्सटिंक्ट हो चुके बर्ड्स सारे इंक्लूडेड हैं। तो those birds were alive in Mesozoic era, Mesozoic era में ये ज़िंदा थे और उसके बाद एक्सटिंक्ट हो गए। This show a long tail with thirteen और मोर देन थर्टीन कॉडल वर्टिब्रे। ठीक है, कॉडल वर्टिब्रे की जो हमने बात की, हमने जैसा कहा कि ये इवोल्यूशन थ्रू रेप्टाइल्स में से ही आए होंगे। तो रेप्टाइल्स में क्या हमने देखा था कि उनमें टेल प्रेजेंट थी और बड़ा सा बॉडी, ठीक है, तो उनमें क्या हुआ होगा कि धीरे धीरे इवोल्यूट हुए। तो स्टार्टिंग के जो थे उनमें क्या देखने को मिलता था कि जो टेल पोर्शन था वो बड़ा था, सो उनमें कॉडल वर्टिब्रे जो थी पुच्छ भाग की वो कैसी थी, तो उनमें थर्टीन या तो थर्टीन से भी ज़्यादा कॉडल वर्टिब्रे प्रेजेंट थी। अब कॉडल वर्टिब्रे प्रेजेंट है तो वो जुड़कर पाइगोस्टाइल जैसी कोई जो स्ट्रक्चर है वो बनाता नहीं था, it means उसमें पाइगोस्टाइल एब्सेंट। मेटाकार्पल्स जो है वो फ्री और three fingers of four limbs will end with claws, यानी कि पैर में जो मेटाकार्पल्स तो वो फ्री होते हो और उनकी जो फिंगर्स फ्री थी उनमें क्या था तो क्लोज प्रेजेंट थी। टीथ जो थे वो थिकोडेंट टाइप के पाए जाते थे। एग्जाम्पल है आर्कियोप्टेरिक्स एंड आर्कियोर्निस। तो ये आर्कियोप्टेरिक्स का है, इनमें हम देख सकते हैं कि जो पीछे कॉडल है वो कैसी है, टेल बड़ी देखने को मिलती है, फेदर्स भी पाए जाते हैं, लेकिन बॉडी कैसा है बहुत बड़ा। सो ये ज़्यादा फ्लाइट नहीं ले पाते थे लेकिन थोड़ा थोड़ा उड़ पाते थे। उसके बाद सेकंड सब क्लास जो है वह है नियोर्निथिस। नियोर्निथिस वर्ड जो है वह बेसिकली ग्रीक भाषा पे से ही लिया गया है, ग्रीक लैंग्वेज पर से, जिसमें नियो का मतलब होता है मॉडर्न, ओके, और ऑर्निथ्स का मतलब अगेन बर्ड्स। तो इनमें क्या है मॉडर्न बर्ड्स, यानी कि जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं उनके बाद जो जिनमें बर्ड्स के सारे कैरेक्टर्स थे, तो इनमें हाल में जो लिविंग है वह भी और साथ साथ एक्सटिंक्ट दोनों टाइप के बर्ड्स इंक्लूडेड हैं। तो इनमें क्या पाया जाता था कि टेल में पाइगोस्टाइल यानी कि जो कॉडल वर्टिब्रे वह फ्यूज़ होकर पाइगोस्टाइल जैसा स्ट्रक्चर बनाती थी। The rectrices are arranged in a semi circular around pygostyles. Rectrices जो है वह फेदर्स के टाइप्स में है, एक टाइप्स है, तो वह कैसे होंगे, जैसे हमने आ, कुछ बर्ड्स की ऐसी इमेजेस देखी होगी कि उनमें क्या होगा कि वो जब बैठे तो ऐसे उनमें हम देख सकते हैं पूरे फेदर्स इस प्रकार से, राइट। तो ये क्या है उनके रेक्ट्राइसिस टाइप के फेदर्स है। तो वो क्या है, जो पाइगोस्टाइल यानी कि वर्टिब्रल कॉलम की लास्ट कॉडल वर्टिब्रे फ्यूज़ होकर जो बनाती है उसके सराउंडेड इस प्रकार से जुड़े हुए हैं।
टीथ जो है वो बहुत सारे फॉर्म्स में एबसेंट ही होते हैं। स्टर्नम जो है यानी कि ब्रेस्ट बॉन वो वेल डेवलप होता है। It shows a keel to which flight muscles are arrange. ठीक है, तो स्टर्नम जो होता है वहाँ पर थोड़ा शार्प पॉइंटेड होता है जहाँ से मसल्स सारे उड़ने के लिए जो भी है फ्लाइट वाले वह अटैच हुए होते हैं। यह जो सब क्लास का सेकंड है नियोनिथिस, उसे चार ऑर्डर में डिवाइड किया गया है, चार सुपर ऑर्डर में। फर्स्ट है Odontognatha, second Paleognatha, third is Impani and fourth one is Neognatha. तो सबसे पहला सुपर ऑर्डर जो है ओडोंटोग्नाथा, यह ग्रीक लैंग्वेज पर से ही लिया गया है, जिसमें ओडोंटोस का मतलब होता है टीथ। तो ऐसे बर्ड जिनमें क्या थे प्रेजेंट, टीथ, और ये एक्सटिंक्ट हुए बर्ड्स हैं, यानी कि मेसोजोइक एरा के बाद जो थोड़े टाइम के लिए लिविंग रहे थे और उसके बाद क्या हुए, एक्सटिंक्ट हो चुके ऐसे बर्ड। और क्रिटेशियस माने वो पानी के करीब ज़्यादा थे। ओके, सो फर्स्ट उनके ऑर्डर है, उन्हें दो ऑर्डर में डिवाइड किया गया है। तो उसमें से फर्स्ट ऑर्डर जो है वह है हस्पेरोर्निथिफॉर्मिस, जिसमें से हस्पेरोर्निथिफॉर्मिस के एग्जाम्पल हम देखें तो हस्पेरोर्निस, और यह बर्ड्स जो है वो डाइविंग और स्विमिंग यानी कि पानी के करीब थे, डाइविंग और स्विमिंग टाइप की मैकेनिज्म इनमें देखने को मिलती थी। इनका जो माउथ था उनमें शार्पली पॉइंटेड टीथ थे और वो फिश पर डिपेंडेंट थे अपने फूड के लिए। और उनमें वर्टिब्रे जो है वो एम्फिसिलस टाइप की, आगे हमने रेप्टाइल्स में देखा था वर्टिब्रे के टाइप, तो उसमें से एम्फिसिलस टाइप की वर्टिब्रे इनमें पाई जाती थी। बॉडी जो है वो इस प्रकार से फिगर में इसका स्केलेटन है, उस पर से डाइविंग कंडीशन में ही यह स्केलेटन भी रखा हुआ है। इट मीन्स कि कैसे थे पानी में डाइविंग और स्विमिंग टाइप की मैकेनिज्म वाले। उसके बाद सेकंड ऑर्डर जो है वह है इक्थियोर्निथिफॉर्मिस। तो ये ऐसे टाइप के बर्ड्स थे, यह भी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन इनमें विंग्स जो थी वो वेल डेवलप थी और इनमें टीथ प्रेजेंट थे या नहीं यह अभी प्रूव नहीं हुआ है, राइट। उनके ऊपर एक क्वेश्चन है कि टीथ प्रेजेंट थे या नहीं, और एग्जाम्पल है इक्थियोर्निस। उसके बाद सुपर ऑर्डर टू जो है वह है पैलियोग्नाथा। तो पैलियोग्नाथा को रेटाइटी भी कहा जाता है, ओके, रेटाइटी। तो पैलियोग्नाथा में यह ग्रीक लैंग्वेज पर से लिया गया है, जिसमें पैलियो का मतलब होता है ओल्ड, और यहाँ पर जो रेटिस के मतलब कहा है उसका मतलब लेटिन में होता है राफ्ट। ओके, तो ये फ्लाइटलेस बर्ड्स है बेसिकली और टेरेस्ट्रियल। ओके, तो यह बहुत सारे हैं नंबर में और हाल में भी लिविंग कंडीशन में है। उनमें विंग्स जो है वह रिड्यूस हुई होती है और एबसेंट, इस वजह से वो उड़ नहीं पाते, टेरेस्ट्रियल है, आर्बोरियल नहीं है। कॉर्डल वर्टिब्रे जो है वह फ्री होती है, इट मीन्स पाइगोस्टाइल जो है वो बनाती नहीं। इनमें इनको सेवन ऑर्डर्स में डिवाइजेबल किया गया है, डिवाइड किया गया है, जिनमें से फर्स्ट ऑर्डर जो है वह है स्टूथियोफॉर्म स्टूथियोफॉर्मिस।
तो यह जो स्टूर्थियोफॉर्मिस है उनमें से ग्रीक भाषा में स्टूर्थियो का मतलब होता है ऑस्ट्रिच, राइट, यानी कि इनमें ऑस्ट्रिच बर्ड जो है वह इंक्लूडेड है। तो ये कैसे है, large, as we can see in the photograph के कैसे है, लार्ज है और फ्लाइटलेस बर्ड है, उड़ नहीं पाते। क्योंकि क्यों उड़ नहीं पाते, तो इनमें जो फेदर्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं। They show two toed hind limbs, इनमें जो हिंड लिम्स होते हैं उनमें फोटोग्राफ्स में दिखाई देता है कितने हैं, टू टोड प्रेजेंट हैं। स्टर्नम जो होता है वह उनमें किल नहीं होता। अब ये स्टर्नम वाली मैकेनिज्म भी हम देख लेते हैं। तो स्टर्नम जो क्या है, बेसिकली ब्रेस्ट बॉन है, तो ये उड़ सकने वाले यानी कि फ्लाइंग जो बर्ड है उनका स्केलेटन है और ये फ्लाइटलेस बर्ड का। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये स्टर्नम कैसा है, ब्रॉड है, और ये जो पोर्शन है यहाँ पर एंड पोर्शन उसे किल कहा जाता है। जबकि फ्लाइटलेस बर्ड में यहाँ पर स्टर्नम का स्ट्रक्चर जो है वह वेल डेवलप नहीं होता है। इस प्रकार से यहाँ पर जो फ्लाइंग मसल्स है वो अटैच अच्छी तरह से नहीं हुए, जबकि यहाँ क्या होंगे, फ्लाइंग मसल्स अच्छी तरह से अटैच हुए होंगे। सो इसमें क्या है, स्टर्नम में किल प्रेजेंट नहीं होता और ब्रॉड भी नहीं होता, इस प्रकार से वहाँ पर फ्लाइंग मसल्स भी अटैच नहीं होते। नेक जो है वो बड़ी होती है, लंबी और फ्लेक्सिबल होती है। पाइगोस्टाइल इज एब्सेंट, यानी कि कॉडल वर्टिब्रे अलग अलग होगी, फ्यूज नहीं हुई है। These birds are good runners, अच्छे से दौड़ सकते हैं, जिनका एग्जाम्पल है टू टॉड अफ्रीकन ऑस्ट्रिच, ठीक है। उसके बाद सेकंड ऑर्डर जो है वह है रीफॉर्मिस। तो रीफॉर्मिस में जो अमेरिकन ऑस्ट्रिच या तो रिया अमेरिकाना वह इंक्लूडेड है। तो यह जो वर्ड है वह भी बेसिकली ग्रीक लैंग्वेज पर से लिया गया है। इनमें फ्लाइटलेस और टेरेस्ट्रियल बर्ड इंक्लूडेड है। यह भी बहुत अच्छी तरह से दौड़ सकते दौड़ सकते हैं, गुड रनर्स हैं। Wings are better develop, wings जो है वह आगे का जो ऑर्डर है स्टूर्थियोफॉर्मिस यानी कि ट्रू ऑस्ट्रिच या तो जो हमने आगे बात की उनकी कंपेयर में यहाँ पर फेदर्स क्या होंगे, अच्छी तरह से डेवलप हुए होते हैं। The hind limbs bear three toes, right, as you can see in the photographs के कितने हैं, थ्री टोज हिंड लिम्स में प्रेजेंट है। Sternum again without keel, example है रिया अमेरिकाना या तो उसे थ्री टॉड अमेरिकन ऑस्ट्रिच भी कहा जाता है। उसके बाद ऑर्डर थ्री जो है वह है कॉसोरीफॉर्मिस। तो इनमें भी बड़े और फ्लाइटलेस बर्ड इंक्लूडेड हैं। हेड शोज फ्यू फीदर्स, इनकी जो लंबी नेक है वहाँ पर और हेड के कुछ पोर्शन पर क्या होते हैं, फेदर्स प्रेजेंट होते हैं। विंग्स आर रूडिमेंटस, यानी कि बहुत ही बेसिक टाइप का स्ट्रक्चर वाली प्राइम प्राइमरी टाइप के फेदर्स जो है वो और विंग्स थोड़ी सी रूडिमेंटस ना के बराबर प्रेजेंट होती हैं। The hind limbs shows three toes, again इनमें भी टोज कितने हैं, तीन प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल है ईमू, ओके। उसके बाद ईमू जो है वो न्यूजीलैंड में पाया जाता है। उसके बाद ऑर्डर फोर जो है वो एक्सटिंक्ट हो चुका है। उनको एलिफेंट बर्ड के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि उनका बॉडी वेट और जो लेंथ थी वो बहुत ही बड़ी थी। उनमें विंग्स जो है वो वेस्टिजियल टाइप की, लेग्स बहुत ही पावरफुल थे और उनमें चार टोज़ प्रेजेंट थे। ठीक है, यहाँ पर भी फोटोग्राफ में हम देख सकते हैं कि कितने टोज़ है एक पीछे की साइड, राइट। तो इस प्रकार से टोटल फोर टोज़ उनमें प्रेजेंट। स्टर्नम जो था वो बड़ा था लेकिन विंग्स क्या थी, वेस्टिजियल ना के बराबर थी, तो कुछ काम की नहीं थी उड़ने के लिए। Keel is absent. Eggs are very big as its body is also big. Eggs भी क्या थे, बिग। एग्जाम्पल है एपियोर्निस। उसके बाद ऑर्डर फिफ्थ जो है वह है डायनोर्निथिफॉर्मिस। तो इनमें भी बड़े फ्लाइटलेस बर्ड्स इंक्लूडेड है और वह एक्सटिंक्ट हो चुका है। एग्स जो थे वह भी बड़े, स्टर्नम वो छोटा था और विदाउट किल। पेक्टोरल गर्डल इनमें एब्सेंट थी, इनका एग्जाम्पल है डायनोर्निस। उसके बाद ऑर्डर सिक्स जो है वह है एप्टेरिजिफॉर्मिस। तो एप्टेरिजिफॉर्मिस जो है वह भी ग्रीक लैंग्वेज पर से लिया गया है। इनमें फ्लाइटलेस टेरेस्ट्रियल बर्ड और साइज़ उनकी छोटी ऐसे बर्ड इंक्लूडेड है। विंग्स जो है वो रूडिमेंटरी, बहुत ही छोटी। आइज़ उनकी छोटी छोटी, as we can see in the photograph के आइज़ की साइज़ क्या है, बहुत ही छोटी। नेक्स एंड लेग दोनों ही छोटे, पूरा बॉडी ही छोटा है, राइट। तो नेक लेग्स सब क्या होंगे, small. Hind limbs bear four toes. These are nocturnal, रात के टाइम पे निकलने वाले बर्ड्स हैं। दे फीड ऑन इंसेक्ट, छोटे छोटे इंसेक्ट पर फीड करते हैं। एग्स आर लार्जेस्ट रिलेटिवली, थोड़े से बड़े होते हैं eggs. These are present only in New Zealand and Australia. और एग्जाम्पल है एप्टेरिक्स जिसे हम कीवी कहते हैं, ओके, जो न्यूजीलैंड का बर्ड है। उसके बाद ऑर्डर सेवन जो है वह है टिनामीफॉर्मिस। तो टिनामीफॉर्मिस में छोटे टेरेस्ट्रियल और थोड़े से उड़ने का उनमें पावर होता है, इस टाइप के बर्ड इंक्लूडेड है। उनमें विंग्स जो होती है वो शॉर्ट और राउंड शेप की होती है। पाइगोस्टाइल थोड़ा सा होता है, रिड्यूस हुआ होता हुआ होता है। एग्स जो होते हैं वो बड़े होते हैं और वो प्लांट प्रोडक्ट्स पर फीड करते हैं। एग्जाम्पल है।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने आज के वीडियो में Aves के दो सुपर ऑर्डर देखे, जो कि है ओडोंटोग्नाथा और सेकंड वन is Palaeognatha, जिसे रैटिटी भी कहा जाता है। सो ओडोंटोग्नाथा के बर्ड्स क्या है, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं और रैटिटी माने फ्लाइटलेस टेरेस्ट्रियल बर्ड। थर्ड और फोर्थ सुपर ऑर्डर जो है उसे हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। आई होप आपके आज के इस वीडियो में आपको क्लियर हुआ होगा। Thank you.